हम लगभग हर रोज इन वस्तुओं के संपर्क में आते हैं। हम ही वस्तुओं को एक नाम देते हैं और उनकी कुछ विशेषताओं का भी वर्णन करते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि ये सब लोग क्या कर रहे हैं? ये सभी लोग कुछ न कुछ नाप रहे हैं। सामान्यतः हम पूछते हैं कि इस वस्तु का वजन कितना है या इसकी लंबाई कितनी है या ये कितनी जगह में व्याप्त है, ये गाड़ी कितनी तेज गति से जाती है आदि। आप तो जानते ही हैं कि बर्फ ठंडी होती है और भाप गर्म होती है। गर्म और ठंडा ये दोनों सापेक्ष तुलनात्मक संकल्पनाएं हैं। ये दोनों शब्द हमें तापमान के बारे में किसी भी प्रकार की ठोस जानकारी नहीं दे पाते हैं। हम वस्तुओं को नापना चाहते हैं, उनका संदर्भ देना चाहते हैं और उनमें नापतौल की तुलना भी करना चाहते हैं। यहाँ पर हम भौतिक राशियों की बात कर रहे हैं, जैसे द्रव्यमान, वजन, तापमान आदि। गुणात्मक वर्णन की अपेक्षा भौतिक राशियों के कारण हम वस्तुओं की भौतिक स्थिति के बारे में अधिक सटीकता से समझ सकते हैं। भौतिक राशि पदार्थ की उस विशेषता को कहा जाता है जिसकी मात्रा हम नाप कर निर्धारित कर सकते हैं। भौतिक राशि की व्याख्या कुछ इस प्रकार से की जा सकती है। किसी भी वस्तु को नापने की पद्धति को निर्दिष्ट करना, जैसे समय और दूरी की परिभाषा को हम अलग-अलग इकाइयों में स्पष्ट करते हैं, पर गति को किस प्रकार परिभाषित किया जाएगा, गति की गणना किस प्रकार से की जाएगी। जब हम गति की परिभाषा करते हैं, हम ये विशेष रूप से कहते हैं कि गति की गणना तय की गई दूरी को पार करने में जो समय लगा है उससे भाग करके निकाली जाती है। भौतिक राशियों का मापन इकाई में दिया जाता है, जो इनके मानकीकृत मूल्य होते हैं। लंबी दौड़ में जो दूरी तय की जाती है उसे किलोमीटर में नापा जाता है, जबकि जल्द गति के स्प्रिंट में दूरी को मीटर में नापा जाता है। यदि इकाई ना होगी तो मूल्यों की अर्थपूर्ण तरीकों से तुलना नहीं हो पाएगी। भौतिकी के अनेक नियम इन्हीं गुणों के आधार पर परिभाषित किए जाते हैं, इसीलिए इनका योग्य रूप से और सटीकता से मापन करना अनिवार्य होता है। ये जरूरी इसलिए होता है क्योंकि नाप को अंत में हम मूल इकाइयों से निर्देश करते हैं और स्वयं ये इकाइयां मूल इकाइयों से सटीक नहीं हो सकती है। मौलिक गुणों को नापने के लिए एक से अधिक मार्ग हो सकते हैं। हमारे रोजमर्रा के जीवन में सबसे महत्वपूर्ण नाप लंबाई होता है। पुराने जमाने में इंच को अंगूठे से नापा जाता था और फुट पंजे से नापा जाता था। मील को रोमन भाषा में माइल पैसस कहा जाता है, जिसका अर्थ होता है हजार कदम।
लगभग एक मील। पहले लंबाई को नापने के लिए शरीर के विविध अंगों का उपयोग किया जाता था, परंतु जब वजन को नापने की बात आई तो लंबाई के समान मानवीय शरीर का कोई हिस्सा वजन से समीपता दर्शाने वाला प्राप्त न हो पाया। इसी कारणवश गेहूं के दानों को संदर्भ के रूप में लिया गया। गोट स्किन, थैलियां, टोकरियां, मर्तबान आदि ये सारी वस्तुएं द्रव्यमान के नाप का कुछ कुछ अंदाजा देती हैं। भले ही दिन, महीनों और सालों को हम सूर्य, तारे या फिर आकाशगंगा के आधार में योग्य रूप से नाप सकते हों, फिर भी घंटा, मिनट और सेकंदों को सटीकता से नापना बहुत कठिन है। समय को नापने के लिए लोग सूर्य घड़ी, पानी की घड़ी और रेत की घड़ी का उपयोग करते हैं। मापन के इन साधनों का उपयोग भले ही स्थानीय स्तर पर हो रहा था, फिर भी सारी सभ्यताएं समान रूप से इसका उपयोग नहीं कर पा रही थी। फिर वैज्ञानिकों ने भौतिक राशियों के मापन के लिए एक मानक व्याख्या करने की बात को तय किया। मापन की अनेक पद्धतियां हैं, जैसे अंग्रेजी, अमेरिकन या फिर एसआई पद्धति। आजकल वैज्ञानिक और गणितज्ञ एसआई इकाई का प्रयोग करते हैं। एसआई ये फ्रेंच सिस्टम इंटरनेशनल का लघुरूप है। लंबाई, समय और विद्युत प्रवाह ये सारी आधारभूत भौतिक राशियां हैं।
द्रव्यमान,
लंबाई को हम मीटर में नापते हैं,
द्रव्यमान को किलोग्राम में नापा जाता है।
समय को सेकंदों में नापते हैं और विद्युत प्रवाह को एम्पियर में नापा जाता है। ये धातु का घन अर्थात क्यूब है। इसके घनफल को हम किस प्रकार नापेंगे? उसे लंबाई है, चौड़ाई है और ऊंचाई भी है। भले ही अपने सहूलियत के लिए हम इन सारी बातों को अलग-अलग मानते हैं, वास्तव में ये सारी एक ही बातें हैं। जब हम लंबाई, चौड़ाई या ऊंचाई नापते हैं, तब वास्तव में हम दो बिंदुओं के बीच का अंतर या दो बिंदुओं के बीच की लंबाई नापते हैं। ये इकाइयां मापीय व्यवस्था का एक भाग ही हैं। संबंधित राशियों को नापने के लिए इन इकाइयों का 10 की गुना में उपयोग होता है। प्रकृति में फैले व्यापक श्रेणियों को नापने के लिए सभी प्रकार की इकाइयों की आवश्यकता होती है। जैसे छोटे अंतरों को नापने के लिए मिलीमीटर का उपयोग होता है और विशालकाय अंतरों को नापने के लिए प्रकाश वर्षों का इस्तेमाल होता है। हम फुटबॉल के मैदान को उसके क्षेत्रफल के हिसाब से नापते हैं और इन बर्तन में जो पानी है उसे वस्तुमान के हिसाब में आंका जाता है। ये सारे एक मूलभूत भौतिक राशि पर निर्भर करते हैं जिसे लंबाई कहा जाता है। चौकोर का क्षेत्रफल प्राप्त करने के लिए हम लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा करते हैं और क्यूब का क्षेत्रफल निकालने के लिए लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई किया जाता है। क्षेत्रफल और वस्तुमान सिद्ध की गई राशियां हैं।
जिनकी गणना मूलभूत इकाई लंबाई द्वारा की जाती है। समय की एसआई की इकाई सेकंड है, जिसका लघुरूप एस होता है। बहुत सालों पहले सेकंड को सौर दिन का छियासी हजार चौरासवां हिस्सा माना गया था। चूंकि पृथ्वी के आवर्तन की गति दिन ब दिन कम हो रही है, इसलिए वैज्ञानिकों ने पता लगाया कि ये गिनती अनावश्यक खींच रही है। इसी कारणवश वैज्ञानिकों को अन्य पद्धतियों का अवलंब करना पड़ा। सीजियम परमाणुओं में स्थिर तरीके से कंपनों को निर्माण किया जा सकता है और इन कंपनों का सहजता से निरीक्षण भी किया जा सकता है और उन्हें गिना भी जा सकता है। इसी प्रकार मीटर को भी प्लैटिनम इरिडियम छड़ पर खुदी हुई दो लकीरों के बीच की दूरी के रूप में परिभाषित किया गया। इसके बाद उसे प्रकाश के तरंग की लंबाई अर्थात तरंग दैर्ध्य के मापन के रूप में पुनः परिभाषित किया गया।
प्रारंभ में ग्राम द्रव्यमान की मूलभूत इकाई के रूप में मान्यता प्राप्त था।
पर ग्राम बहुत छोटा होने के कारण किलोग्राम को तय किया गया। किलोग्राम नामक इकाई पहले शून्य डिग्री एक लीटर शुद्ध द्रव पानी एक हजार घन सेंटीमीटर के लिए उपयोग में लाई जाती थी, पर बाद में वैज्ञानिकों ने तय किया कि वे एक किलोग्राम नामक इकाई को प्लैटिनम इरिडियम के मशीनी मानक खंड के लिए उपयोग में लाया जाएगा। अब 2019 में आते आते एसआई पद्धति में इकाई की व्याख्या को भौतिक स्थिरांक पर परिभाषित किया गया है, जिसमें संख्यात्मक मूल्य स्थिर हैं और अन्य मौलिक इकाइयां भी स्थिर होती हैं। ये छड़ एक मीटर लंबी है। यहां पर हम लंबाई इस भौतिक राशि के बारे में बात कर रहे हैं। पांच मीटर में पांच मूल्य हैं और मीटर इकाई है, जो लंबाई इस भौतिक राशि का परिमाण और मूल्य बताने का काम करती है। सारांश, हमने वस्तुमान, लंबाई और समय जैसी भौतिक राशियों के बारे में अध्ययन किया। अन्य भौतिक रशियाँ जैसे गति इन्हीं भौतिक राशियों पर निर्भर होती है।